नमस्ते बच्चों, मैं आपकी गृह विज्ञान विषय की अध्यापिका मनीषा सिंह। आज आपको आपकी गृह विज्ञान की पुस्तक का पाठ तीस, संक्रामक रोग का भाग पाँच पढ़ाने जा रही हूँ। देखिए बच्चों, इससे पहले हमने इसके चार भाग पढ़ लिए हैं और चारों भागों में हमने जितने भी पढ़े हैं वो संक्रामक रोग पढ़े हैं। जैसे तपेदिक के बारे में हमने आपको पढ़ा दिया था, प्लेग के बारे में पढ़ा दिया था, मलेरिया के बारे में पढ़ा दिया था और लास्ट की वीडियो में हमने आपको पढ़ाया था चेचक के बारे में कि चेचक किस तरह का रोग है और कैसे फैलता है। ठीक है बच्चों, तो चलिए अगला जो संक्रामक रोग है वो है हैजा। तो हैजा कैसे फैलता है और इसके लक्षण क्या होते हैं, इसका उपचार हम किस तरह से कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हैजा एक संक्रामक रोग है। यह इतना भयंकर है कि कभी-कभी इसका रोगी कुछ ही घंटों में मर जाता है। यह रोग प्राय दूषित जल से फैलता है। तो हैजा कैसा रोग है? एक भयानक रोग है और कभी-कभी कुछ ही घंटों में इस रोग का व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, यानी कि मर जाता है। रोग फैलने के कारण क्या-क्या होते हैं? यह रोग कोमा बेसिलन नामक जीवाणु के द्वारा फैलता है। इसका आकार अंग्रेजी के कॉमा कोमा इस तरह से जैसे होता है। यह बहुत सूक्ष्म यानी कि बहुत ही छोटा आकार का होता है, इसीलिए प्राय इसे सूक्ष्मदर्शी यंत्र द्वारा ही देख सकते हैं। ये कीटाणु हमारे शरीर में भोजन और जल के द्वारा प्रवेश करते हैं। इस रोग को फैलाने का कार्य मक्खियां करती हैं। प्राय मक्खियां रोगी के वमन तथा दस्त पर बैठकर रोगी के जीवाणुओं को अपने पंखों में समेटकर जब किसी स्वस्थ व्यक्ति के भोजन पर जाकर बैठती हैं तो स्वस्थ व्यक्ति भी रोगी हो जाता है। कहने का मतलब बच्चों ये है कि जब इस रोग का व्यक्ति या तो उल्टियाँ करता है या फिर उसे लूज मोशन हो जाते हैं तो मक्खियाँ उसकी गंदगी पर बैठकर उसके वमन और दस्त पर बैठकर क्या करती हैं, ये अपने पंखों में समेटकर उस गंदगी को ले आती हैं और ये स्वस्थ व्यक्ति के भोजन, जो भी स्वस्थ व्यक्ति भोजन करता है उसके आसपास बैठकर क्या करती हैं, ये इस रोग को फैलाने का मुख्य भूमिका अपनी निभाती हैं और स्वस्थ व्यक्ति को बीमार बनाती हैं। अगला है बच्चों रोग के लक्षण। इस रोग के लक्षण क्या-क्या होते हैं, चलिए देखते हैं।
इसमें सबसे पहला जो है वो दस्त पतले और सफ़ेद रंग के होते हैं। इसमें जो लूज मोशन होते हैं उसमें क्या होता है, वो पतले होते हैं और बिल्कुल सफ़ेद रंग के होते हैं। दूसरा है दस्त चावल के मांड जैसा होता है। जब रोगी को दस्त आता है तो उसका जो देखने में वो कैसा लगता है, चावल का जैसे मांड होता है ना, सफ़ेद सा, उस तरह का लगता है। अगला है शरीर का तापमान कम होने लगता है, यानी का जो शरीर का जो टेम्परेचर है वो कम होने लगता है। शरीर में कमजोरी तथा बदन में दर्द होता है। देखो बच्चों, शरीर में कमजोरी, बदन में दर्द और शरीर का ताप कम क्यों होने लगता है? क्योंकि जब हमें हैजा रोग होता है तो हमें बहुत अधिक मात्रा में उल्टियाँ भी होती हैं और हमारे लूज मोशन भी होते हैं, जो जिससे दोनों ही तरह से व्यक्ति के शरीर में पानी की कमी हो जाती है। पानी की कमी होने पर शरीर का तापमान जो है वो गिरने लगता है, शरीर ठंडा पड़ने लगता है, शरीर के जो अंदर के अंग हैं वो धीरे धीरे अपने कार्य करने, धीरे धीरे कार्य करना क्या होता है, वो बंद कर देते हैं, मंद गति हो जाती है उनकी। और इसमें शरीर क्या है, शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसका सारा पानी तो वमन के द्वारा निकल जाता है और बदन में दर्द भी रहता है। और कभी-कभी इस रोग में वमन और दस्त खूब होते हैं, तो कभी-कभी अधिक मात्रा में वमन और दस्त होने पर क्या होता है, रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। ठीक है बच्चों, अगला है रोग का उपचार। तो रोग का हम उपचार किस तरह से कर सकते हैं? सबसे पहला है रोगी व्यक्ति को आराम से लिटाना चाहिए। कैसे करना चाहिए? रोगी व्यक्ति को आराम से लिटा देना चाहिए। दूसरा है प्याज का रस निकालकर रोगी को देना चाहिए। इसमें प्याज का जो रस है, अगर किसी व्यक्ति को हैजा हो गया है तो उसको क्या करना चाहिए, प्याज का रस निकालकर दे देना चाहिए। तीसरा है पेट पर सिकाई करनी चाहिए, क्योंकि पेट में इसमें दुखन बहुत होती है और जब पेट दुखता है तो सिकाई से ही वो ठीक भी होता है। अगला है रोग की शंका होने पर रोगी को चिकित्सक को दिखाना चाहिए। अगर ऐसा लग रहा है कि आपको बार-बार वमन हो रहा है या आपको बार-बार लूज मोशन के लिए आपको शौचालय जाना पड़ रहा है, तो ऐसी शंका होने पर चिकित्सक को तुरंत दिखाना चाहिए। अगला है रोग के बढ़ते ही तुरंत अस्पताल ले जाना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ये रोग जब बढ़ जाता है तो स्थिति बहुत ही ज़्यादा गंभीर हो जाती है और ऐसी स्थिति में रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। अगला है नमक का पानी पिलाना चाहिए, जिससे शरीर में पानी की कमी ना होने पाए। तो शरीर रोगी को क्या करना चाहिए, थोड़ी-थोड़ी मात्रा में नमक का पानी पिलाते रहना चाहिए, जिससे उसके शरीर में पानी की कमी ना हो पाए। अगला है पीने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का घोल वाला पानी देना चाहिए। तो क्या देना चाहिए? पोटेशियम परमैंगनेट का घोल वाला पानी देना चाहिए। अगला है, रोगी को नमक के पानी का एनीमा देना भी हितकर रहता है। तो रोगी को नमक के पानी का एनीमा देकर भी रोगी को बचाया जा सकता है। अगला है, चावल का पानी देना चाहिए। चावल का जो हम चावल बनाते हैं उसको पसाते हैं, पसाने के बाद जो पानी बचता है तो उसे मांड भी बोलते हैं। तो रोगी को चावल का पानी देने से भी रोगी को आराम मिलता है। अगला है हैजे से बचने के उपाय। तो इस हैजे से बचने के उपाय क्या क्या हैं, पढ़ लेते हैं बच्चों। सबसे पहला है, दूध तथा पानी उबालकर पीना चाहिए। दूध तथा पानी उबालकर, क्यों? क्योंकि दूध और पानी में छोटे छोटे बैक्टीरिया होते हैं जो हम आप हमको और आपको नहीं दिखाई देते, लेकिन जब हम इन्हें तेज गर्म आंच पर उबालते हैं तो उबालने के साथ जितने भी इसमें बैक्टीरिया होते हैं, जितने भी कीटाणु होते हैं, वो सब नष्ट हो जाते हैं और हमें साफ और स्वच्छ दूध भी की भी प्राप्ति होती है और पानी भी मिल जाता है। अगला है, सब्जी तथा फलों को ढककर रखना चाहिए। हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि जो भी हमारी सब्जियां हैं, फल हैं, उनको ढक दिया जाए ताकि उन पर मक्खी आकर ना बैठे, क्योंकि मक्खी जहां तहां गंदी चीज़ों पर भी बैठती हैं और गंदी चीज़ों से उठकर वो हमारी साफ सुथरी सब्जियों को, फलों को दूषित भी करती हैं। तीसरा है, खाद्य पदार्थों को ढककर रखना चाहिए। जितने भी हमारे खाने के खाद्य पदार्थ होते हैं उसमें आपकी फल भी आ सकते हैं, सब्जी भी आ सकते हैं, और कभी-कभी आप रोटियां सेकते हैं तो आपका आटा भी आता है उसमें। कभी-कभी आपने देखा होगा मक्खियाँ इर्द गिर्द भी मंडराती रहती हैं। तो ऐसी स्थिति में सभी खाद्य पदार्थों को ढककर रखना चाहिए ताकि उसमें मक्खी ना बैठ सके। अगला है, हैजे की शंका होते ही रोगी को अन्य सदस्यों से पृथक कर देना चाहिए। क्यों कर देना चाहिए? क्योंकि उस व्यक्ति में एक तो बहुत ही ज़्यादा कमजोरी आ जाती है और उस रोगी की स्थिति कुछ इस तरह की होती है कि बार-बार रोगी को अपने शौच के लिए भी जाना पड़ता है और उसे पूर्ण रूप की आवश्यकता भी, मतलब पूर्ण रूप से आराम करने की आवश्यकता भी होती है। अगला है, रोग से ग्रसित व्यक्तियों को सार्वजनिक स्थानों पर नहीं जाने देना चाहिए, जैसे स्कूल, सिनेमा हॉल, स्टेशन आदि, क्योंकि यह रोग बहुत ही गंभीर रोग होता है। इसमें रोगी को पानी की कमी हो जाती है, पानी की कमी होने पर कमजोरी भी आती है, बदन दर्द भी होता है और ज़्यादा कमजोरी आने पर व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि जो भी इस रोग का व्यक्ति है उसको बाहर ना जाने दिया जाए, उसे घर में ही पूर्ण रूप से आराम करने देना चाहिए। अगला है, परिवार के सभी सदस्यों को हैजे का टीका लगवा देना चाहिए। इस टीके का असर बहुत दिनों तक रहता है और रक्षा होती है। तो क्या करना चाहिए? हैजे का टीका व्यक्ति को लगवा देना चाहिए।
क्योंकि जिससे उसकी इम्यूनिटी पावर बढ़ जाए। अगला है, रोगी के प्रयोग में आने वाला सभी सामान अलग होना चाहिए तथा सभी सामान को भी संक्रमित करते रहना चाहिए। जो भी रोगी के संपर्क में सामान आ रहा है उसको अलग कर देना चाहिए और उसको सैनिटाइजर भी करते रहना चाहिए ताकि उससे संक्रमण दूसरे व्यक्ति को ना फैल सके। अगला है, खाना थोड़ी मात्रा में तथा समय से खाना चाहिए। रात्रि से पहले ही खा ले ताकि हजम हो जाए। कुछ लोग क्या करते हैं, देर रात तक खाना खाते हैं, जैसे दस या ग्यारह, और कोई कोई तो ग्यारह या बारह या एक के बीच में भी खाना खाते हैं। उसमें खाना खाने के बाद क्या करते हैं, वो लोग टहलते तो है नहीं और खाना खाने के बाद तुरंत सो जाते हैं, जिससे वो जो भोजन है वो पचने के बजाय हमारे भोज, हमारे पेट में क्या होता है, वो सड़ने लगता है। क्योंकि जब हम काम ही नहीं करेंगे और खा ज़्यादा लेंगे तो वो भोजन तो हमारा ठीक से पच ही नहीं पाएगा, जिससे हमारा पेट खराब होने की संभावना बढ़ जाती है। अगला है, तली हुई वस्तुओं का सेवन अधिक नहीं करना चाहिए। साथ ही अमृत धारा, पुदीन हरा, कृष्णा मिक्सचर की पाँच बूंद पानी में मिलाकर पीना चाहिए, जिससे हमारी जो भी हमने जो भी चीज़ें खाई हैं, तली हुई वस्तुओं का जो भी हमने सेवन किया है, तो वो हमारी अच्छे से पच जाए। ठीक है बच्चों, तो बच्चों यह वीडियो और यह पाठ हमारा यहीं समाप्त होता है। हम आशा करते हैं कि सभी बच्चों के ये पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ठीक है बच्चों, चलिए यह वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।